हेलो फ्रेंड्स, अभी आपका 4th Semester का मैथ का पेपर हुआ है। उम्मीद करते हैं कि आपका पेपर बढ़िया गया होगा। कम से कम 4 से 5 क्वेश्चन तो बिल्कुल डिजिट का सम जितना मैंने कराया था 4 से 5 क्वेश्चन वैसे ही थे। अगर आपने क्वेश्चन रेगुलर क्लास अटेंड किया होगा तो सारे क्वेश्चन आपसे बन गए होंगे। तो क्वेश्चन को हम अपोजिट डायरेक्शन में सॉल्व करेंगे, यानी कि 18 नंबर से जाएंगे और पहले नंबर तक, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन हमें पहले से समझना चाहिए, उसमें गलत करने के चांस ज़्यादा होते हैं, जबकि शॉर्ट में से केवल टिक ही मैं आपको बता दूंगा। 18 नंबर जो प्रश्न था, आपको एक फिगर दिया गया था, इस फिगर में पूछा था एंगल बी ए सी का मान। बी एस सी का मान मतलब कौन सा एंगल, इस एंगल का मान पूछे था, इस एंगल का मान कि इस एंगल का मान क्या होगा। देखो हमने आपको चतुर्भुज के भी लास्ट मैंने क्लास, आखिरी दिन मैंने आपको चतुर्भुज की ही क्लास दी थी, उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि ये जीरो ओ जो दिख रहा है ये वृत्त का सर्कल क्वेश्चन में दिया गया है, और वृत्त का सर्कल तो ये कैसा वृत्त बना, क्या ये अर्धवृत्त बना, सेमी सर्कल बना। सेमी सर्कल में कोई भी एंगल अगर मैं बना दूं तो क्या वो ऑलवेज 90 डिग्री का होता है मेरे भाई? अरे बताओ, 90 डिग्री का होता है। तो ये एंगल हमारा कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, क्योंकि आप देखो यहाँ पर ये वाली डायरेक्शन देखो क्या सेमी सर्कल में नहीं बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। और ये क्वेश्चन में कहा गया कि ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने का सम 180 डिग्री होता है। अगर ये 140 है, 180 से अगर 140 घटा दोगे तो ये 40 आ जाएगा। अब आपको दो एंगल पता है, triangle, triangle A B C, triangle A B C के दो एंगल पता है, 9 4 13, 130, 180 से 130 घटाओगे तो इसका मान कितना आ जाएगा, 50 डिग्री आ जाएगा। और ये क्वेश्चन लास्ट क्लास में मैंने कराया था। I hope आपका इतना ही आंसर आ रहा होगा। कितना आएगा आंसर, 50 डिग्री आ जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है। अच्छा ये क्वेश्चन है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जो 19, 44 और 99 में घटाने पर, 19, 44 और 99 में घटाने पर संख्या क्या हो जाए, संख्या आपकी पूर्ण वर्ग हो जाए। पूर्ण वर्ग हो जाए मीन्स हम दो दो के पेयर बना लेते हैं सर, हमने बना लिया। अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, 19 मतलब 4, तो 4 4 जा कितना हो गया 16, इसी 4 को यहाँ पर ऐड कर देंगे, 4 4 8 हो गया, ये हो गया 3। अगला पेयर उतारेंगे 44। अब कितनी बार जाएगा, 8 चौके 32 है ना, 8 चौके 32, 4 बार क्या जा सकता है, आओ जरा देखते हैं। 4 चौके 16, 8 चौके 32, 1 33 चला गया, इस 4 को यहाँ पर ऐड कर दो, चौरासी चार कितना हो गया अट्ठासी, चौदह में से छः जाएगा आठ, यहाँ बचा आपका तीन, यहाँ बाकी अब कुछ नहीं बचा। अगला पेयर कितना है 99, तो ये हो गया 99। कितनी बार जाएगा, वन टाइम्स जाएगा, तो आठ सौ इक्यासी एक कम आठ सौ इक्यासी हो जाएगा। इस वन को यहाँ ऐड कर दोगे तो ये हो जाएगा मेरे भाई आठ सौ बयासी, यहाँ बचेगा नौ से एक गया आठ, नौ से आठ गया एक, अट्ठारह बच जाएगा शेषफल। नौ से एक गया आठ, नौ से आठ गया एक, यानी ये शेषफल बच गया। अब आप ऑब्जर्व करो, अगर ये अट्ठारह ना होता ना तो ये संख्या पूरी पूरी चार सौ इकतालीस का वर्ग होती। तो इस अट्ठारह को क्या करें, यदि मैं अट्ठारह को इसमें से माइनस कर दूंगा, यदि मैं अट्ठारह को इसमें से माइनस कर दूंगा तो ये संख्या इसकी पूर्ण वर्ग बनेगी। और वही आपसे पूछा है किसको घटाएं, तो हमें 18 को ही सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। 18 will be the right answer. 18 क्या हो जाएगा, प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है उसको समझने की कोशिश करते हैं। ये सारणी वाला क्वेश्चन अभी हम करेंगे, इसमें सारणी बनाना पड़ेगा। बाकी अभी आगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है उसको ज़रा समझिए। नेक्स्ट क्या है उसको ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन कह रहा है नवीन एक 11 सेंटीमीटर लंबे और 4 सेंटीमीटर चौड़े आयताकार को आयताकार कागज को लंबाई के अनुदिश, अनुदिश का मतलब लंबाई के परितः मोड़कर एक क्या बना देता है, बेलन बना देता है। बेलन का आयतन आपसे पूछा है। एक आयत है, एक आयत है, ऐसे एक आयत है जिसकी लेंथ है 11, ब्रेथ है 4, इसको मोड़ दिया गया किसके, लंबाई के परितः। भाई लंबाई के परितः मोड़ा गया ना, क्वेश्चन यही तो कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि लंबाई के अनुदिश, अनुदिश का मतलब लंबाई के दिशा में मोड़ दिया। अब जब लंबाई के दिशा में ये मोड़ दिया जाएगा तो एक बात बताओ, क्या ऐसे हमारा बन जाएगा बेलन? आप कहोगे जी बिल्कुल बन जाएगा। तो ये 11 क्या बन जाएगी, 11 आपकी परिधि बन जाएगी, और ये जो हाइट है ये हाइट आपकी 4 रह जाएगी, और ये जो 11 है ये परिधि बन जाएगी, यानी ये 2 पाई आर की वैल्यू 11 है। यहाँ से आर निकालेंगे तो ये हो जाएगा टू इंटू बाईस बट्टे के सात इंटू के रेडियस बराबर के 11 का हम 2 से मल्टीप्लाई करा देंगे, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर, फोर बाई सेवन, उधर जाएगा सेवन बाई फोर। Are की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन बाई फोर आ गई। आर की वैल्यू आ गई सेवन बाई फोर। अब हमें बताना है वॉल्यूम, आयतन। बेलन का आयतन क्या होता है, pi r square h, pi r square h. Pi r की वैल्यू रखो बाईस बटे सात, आर कितना आया है सात बटे चार, सात बटे चार इंटू एच कितना है तो इंटू एच है चार। देखो पाई आर की वैल्यू बाईस बटे सात, रेडियस है सात बटे चार, तो सात बटे चार स्क्वायर है तो दो बार लिख लिया, हाइट है चार तो चार। अब इसको सॉल्व करो, सेवन से सेवन खत्म, फोर से फोर खत्म, टू से जाएगा टू टाइम्स, टू से जाएगा इलेवन टाइम्स, तो नीचे टू बचा ऊपर बचा सतहत्तर। भाई ग्यारह और सात, ग्यारह सते सतहत्तर बटे दो, जब सॉल्व करोगे दो तिया छः, दो अट्ठी सोलह, दो पंचे दस, दो तिया छः, एक बचा सत्रह, दो अट्ठी सोलह, दो पंचे दस, अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर क्यूब क्वेश्चन का सही जवाब।
अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर क्यूब क्या आएगा, क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर आ जाएगा। इसको नोट कर लीजिए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, उसको भी समझते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट क्या कह रहा है, उसको ज़रा देख लेते हैं। ठीक, देखो सारे क्वेश्चन भाई आसान क्वेश्चन थे, अगर आपने रेगुलर क्लास अटेंड की है तो पूरे एक दो क्वेश्चन छोड़ दें तो सारे क्वेश्चन आपको आप क्लास से ही मिलेंगे सारे क्वेश्चन। तो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन नंबर है वो कौन सा हो जाएगा भाई, तेरह हो चुका है। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है एक कोन की जो स्लंट हाइट है यानी कि जो एल की लंबाई है वो दस सेंटीमीटर गिवन है। देन आगे क्वेश्चन कह रहा है कि जो रेडियस है वो सिक्स सेंटीमीटर है। ओके, तो आपसे पूछा क्या है क्वेश्चन में, शंकु का वॉल्यूम, शंकु का वॉल्यूम आपसे पूछे है, कोन का वॉल्यूम। कोन का वॉल्यूम होता क्या है, तो कोन का वॉल्यूम होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. क्या एच की वैल्यू पता है? नहीं पता है, तो एच की वैल्यू स्लंट हाइट और रेडियस दिया, तो यहाँ से निकालेंगे कि एल स्क्वायर बराबर R square plus H square. अगर मैं एल की वैल्यू निकालूंगा तो अंडर रूट आर, आर कितना छः का स्क्वायर छत्तीस प्लस एच का स्क्वायर एज इट इज़ रहेगा। अब हमें एल की वैल्यू पता है तो इधर रूट ना लगाएं, इधर हम एल की वैल्यू रख देंगे टेन, तो टेन का स्क्वायर इधर कितना हो जाएगा हंड्रेड, छत्तीस जाएगा माइनस में तो सिक्सटी फोर हो जाएगा एच स्क्वायर की वैल्यू। एच बराबर कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। एट की वैल्यू यहाँ पर एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी एट, यानी एच हम लिख लेते हैं एट, या आप ऐसे ही समझ सकते तो दो तिया छः, दो पंचे दस, पाँच और तीन, तो ये जाहिर सी बात है चार का डबल आठ हो जाएगा। यहाँ पर वैल्यू रखो एक बटे तीन पाई आर की वैल्यू होती है बाईस बटे सात इंटू रेडियस कितनी है, रेडियस है सिक्स, तो सिक्स इंटू सिक्स इंटू आपका कितना है पाई आर स्क्वायर एच, एच है आठ, आठ। अब इसको आप सॉल्व करो, तीन से काटोगे दो बार में तीन दूनी छः, और तो नीचे कुछ कटेगा नहीं भाई, बिल्कुल नहीं कटेगा, तो हो गया छः दूनी बारह, बारह अट्ठे छियानबे, बाईस इंटू नाइन्टी सिक्स बटे का सेवन, ये क्वेश्चन का राइट आंसर है। मल्टीप्लाई करा के आपने जो भी लिखा हो सेंटीमीटर क्यूब में ये आंसर आएगा, ठीक है ना। बाईस इंटू छियानबे बटे सात इसका मल्टीप्लाई करा लेना, बस यही आंसर आएगा। मेन इंपॉर्टेंट था इसमें ये कि हाइट आपने निकाला था या डायरेक्ट आपने, क्योंकि मैंने बता रखा वॉल्यूम में हाइट की कोई आवश्यकता नहीं होती, स्लंट हाइट की। स्लंट हाइट की आवश्यकता हमें केवल होती है लिटरल सरफेस एरिया निकालने में, मीन्स वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने में होती है बस। अगला देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट जो होगा क्वेश्चन नंबर 11, सर्कल की सरकमफेरेंस हमें दी गई है 22 सेंटीमीटर, देन आपसे पूछा है रेडियस। कितना सिंपल सा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एक नंबर का आया तो फ्री का नंबर था। क्वेश्चन नंबर अगर मैं 11 की बात कर लूँ तो टू पाई आर की वैल्यू, सरकमफेरेंस परिधि क्या होती है two pi R, two pi R की वैल्यू 22 दिया है, देन आपसे कहा व्हाट इज द रेडियस, तो ये हो जाएगा टू इंटू पाई आर की वैल्यू रखोगे बाईस बटे सात इंटू रेडियस बटे का बाईस, बाईस से बाईस खत्म, आर बराबर कितना हो जाएगा सेवन बाई टू, या इसको आप थ्री पॉइंट फाइव भी कह सकते थे। Question number eleven. Question number twelve देखिए क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक वृत्ताकार सीट है, सॉरी आयताकार सीट है, जिसका क्षेत्रफल दिया गया है आपको कितना, तो 460 वर्ग सेंटीमीटर, इसकी लंबाई है 12 सेंटीमीटर, तो आपसे पेरीमीटर पूछे हैं। ओके चलो लगाते हैं। इलेवन के बाद टेन, आपको क्या दिया गया है एरिया, एरिया कितना गिवन है, तो एरिया गिवन है मेरे भाई चार सौ, चार सौ अस्सी वर्ग सेंटीमीटर, चार सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर। आगे आपसे क्या पूछे, इसमें क्या दिया गया, क्या पूछे आपसे, चौड़ाई दिया गया, ब्रेथ आपको दिया गया ट्वेल्व सेंटीमीटर और पूछा है पेरीमीटर परिमाप क्या होगा। अब एरिया से हम लंबाई निकाल सकते हैं, लंबाई इंटू चौड़ाई, ये एरिया होता है किसके बराबर, 480 के। चौड़ाई के स्थान पर 12 रखेंगे तो 12 बराबर के 480, लंबाई निकालेंगे 12 चौके 48, एल की वैल्यू कितनी आ गई 40 सेंटीमीटर। भाई एल की वैल्यू 40 सेंटीमीटर, पेरीमीटर क्या होता है आयत का, तो होता है टू एल प्लस में बी। अब एल प्लस में बी जोड़ोगे चालीस दस पचास दो बावन दुन्ना कितना होता है एक सौ चार, दो इंटू चालीस दस पचास पचास और दो हो गया बावन, बावन दुन्ना हो गया एक सौ चार सेंटीमीटर। क्वेश्चन का सही जवाब था one zero four, question number ten का राइट आंसर था one zero four will be the right answer. Clear, यही तो पूछा था भाई, इसकी चौड़ाई 12 सेंटीमीटर तो सीट का परिमाप, ठीक है। अगला क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का सिक्स के फैक्टर क्या होंगे, गुणनखंड आपसे पूछे था। गुणनखंड के दो क्वेश्चन आए हैं, एक दो नंबर में, एक एक नंबर में। काउंट करते चलना, अगर आपने लास्ट की ही तीन चार दिन क्लास देखा होगा ना तो पास हुए होने भर के नंबर आप ऐसे कर लिए होंगे तेरह चौदह नंबर, क्योंकि दो तीन ऐसे ऐड करोगे तो आपके काफ़ी सारे नंबर बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो खैर हमारा है, कौन सी बात कर रहा है, नाइन नंबर की। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक्स स्क्वायर माइनस के एक्स माइनस के सिक्स के फैक्टर करने हैं। सिक्स को कैसे रिप्रेजेंट कर, कर सकते हैं, two into three, minus x लाना, बड़ी संख्या माइनस छोटी संख्या प्लस, एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स प्लस में टू एक्स माइनस का सिक्स, भाई minus three x plus two x minus x, दो दो के पेयर बना के कॉमन लो, इधर एक्स मिल गया तो एक्स माइनस का थ्री, इधर प्लस के टू मिल गया, एक्स और माइनस के दो तिया छः, दोनों में कॉमन मिल रहा एक्स माइनस का थ्री, तो ये एक्स प्लस के two will be the right answer, ठीक है ना। X minus three x plus two, nine number का राइट आंसर होगा। मिलाते चलना, कमेंट करके भी बताना है कितने आपके सही हुए हैं। अगला है यदि ए बराबर सिक्सटी डिग्री तो sine A minus sec A का मान। अब देखो थीटा आपको दे दिया गया, आपको बताया गया कि ए जो है वो 60 डिग्री है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। वैल्यू, ये कौन सा नंबर क्वेश्चन है, ये है एट नंबर, और आपसे पूछा क्या, आपसे पूछा sine A minus sec A. चलो ठीक है, साइन ए माइनस क्या है, माइनस ए कॉस ए, साइन ए माइनस के cos A, sine A minus के कॉस ए। साइन ए के स्थान पर 60 डिग्री रखोगे तो साइन 60 डिग्री माइनस ए के स्थान पर 60 डिग्री रखोगे तो cos 60 degree. Sine 60 degree का मान कितना होता है, रूट थ्री बाई टू होता है। तो यहाँ हम रख देंगे root three by two minus cos sixty degree, जो साइन थर्टी का वो कॉस सिक्सटी का, साइन थर्टी का वन बाई टू तो कॉस सिक्सटी का क्या हो जाएगा वन बाई टू। जब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे टू, हमारा जो डिनोमिनेटर है इक्वल है तो एक ले लिया, ये क्या आ जाएगा root three minus one by two, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता root three minus one by two. अगर यहाँ पर डिनोमिनेटर में रूट में संख्या आती तो हम रेशनलाइजेशन कर देते, परिमेयकरण, लेकिन ऊपर आया न्यूमरेटर में तो आवश्यकता ही नहीं थी, सिंपल सा क्वेश्चन था। तो आठ नंबर का आंसर कितना आया, रूट थ्री माइनस के टू, ठीक है ना, रूट थ्री माइनस के टू। नोट करो भैया, अगला देखते हैं, अगला देखते हैं क्या कह रहा है, उसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर होगा सेवन, उल्टा चल रहे हैं याद रखना है ना, क्योंकि बहुविकल्पी तो पाँच हैं, वो तो अभी आपको टिक ही करवा देंगे मैं क्या आंसर होगा उसका, उसमें तो कोई ज़्यादा माथा पच्ची करनी नहीं हम लोगों को, केवल इन क्वेश्चनों को मिलाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती। अच्छा, तो क्वेश्चन नंबर कौन होगा हमारा, क्वेश्चन नंबर होगा सेवन। ये सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा, दो सिक्कों को एक साथ उछालते हैं, ऊपर शीर्ष न आने की संभावना को प्रतिशत में बदलिए। देखो क्वेश्चन मैंने कराया था, दो सिक्के हैं वन एंड टू, ऊपर शीर्ष ना आए मतलब पहली केस में तो हेड हेड आ सकता है, दूसरी केस में हम मान टेल टेल आ सकता है, इधर हेड आया इधर टेल, इधर टेल आया इधर हेड, क्या इसके सिवा कुछ और आ सकता है बताओ? इसके सिवा कुछ और आ सकता है? नहीं आ सकता। या तो दोनों में हेड आएगा, या तो दोनों में टेल आएगा, या फिर पहले में हेड आ गया दूसरे में टेल आएगा, या फिर दूसरे में पहले में टेल आ गया दूसरे में हेड आएगा। क्या इसके सिवा कुछ आएगा? नहीं आएगा। क्वेश्चन आगे कह क्या रहा है, कह रहा है कि ऊपर शीर्ष ना आने की संभावना। देखो शीर्ष ना आने की संभावना का मतलब क्या है, शीर्ष ना आने की संभावना का मतलब ये कह, कह रहा है कि ऊपर हेड कितनी बार ना आएगा। तो ऐसी कोई कंडीशन लग रही, केवल वन लग रही हमको, तो चाहे हेड की बात ले लो चाहे टेल की बात। देखो कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, केवल शीर्ष लिखा है, चित और पट मेंशन नहीं कर रखा है, तो शीर्ष पर ना आने की संभावना मतलब या तो भाई टेल नहीं आएगा, भाई या तो हेड टेल नहीं आ सकता है, या तो हेड नहीं आएगा। खैर मैं आपको बताता हूं, अगर पूछता कि हेड ना आने की संभावना तो हेड ना आता तो मतलब दोनों में टेल आता, अगर टेल ना आने की संभावना तो दोनों में हेड आता। प्रत्येक कंडीशन में क्या आता, एक ही आता ऊपर। और कितनी बार ये फेवरेबल हुआ, प्रायिकता इज इक्वल टू क्या होता है, फेवरेबल बटे टोटल एक्सपेरिमेंट। टोटल कितनी बार आप सिक्कों को उछालोगे, एक सिक्कों को एक बार उछालोगे तो हेड या टेल ही तो आएगा, तो आपने चार बार सिक्कों को उछाला है तो वन फोर्थ हो जाएगा। प्रतिशत में बदलना हंड्रेड कर दोगे तो twenty five percent will be the correct answer. पच्चीस परसेंट आएगा क्वेश्चन का सही जवाब। ये क्वेश्चन देख लेना, हमें थोड़ा सा डाउट लग रहा है क्योंकि इसमें शीर्ष लिखा है और शीर्ष का मतलब भाई हेड भी आ सकता है टेल भी आ सकता है, तो थोड़ा सा देख लेना। हमारे हिसाब से तो पच्चीस परसेंट आएगा, बाकी आप अपनी राय दे सकते हो कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन अभी लास्ट क्लास में मैंने कराया, अभी जो HiFi study पर कल की क्लास चली है ना, उसमें ये क्वेश्चन पहला यही क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन देखो आपको करना है, इसका जवाब क्या है कमेंट बॉक्स में फटाफट आप करिए और बताइए क्या आपका सही था। एक घनाकार गड्ढे का आयतन, घनाकार गड्ढा है, घनाकार गड्ढा का मतलब क्यूब के आकार का गड्ढा है। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, और ये का जो वॉल्यूम है कितना है, thirteen point eight two four, thirteen point eight two four. आपसे पूछा what is the height of गड्ढा, गड्ढे की हाइट बताना। देखो गड्ढा कैसा है, क्वेश्चन में कहा गया घन के आकार का, घन में चाहे लेंथ हो चाहे ब्रेथ हो चाहे हाइट हो, सारा कुछ क्या होता, इक्वल होता। चूंकि ये दिया क्या गया है, ये आयतन यानी ये किसकी वैल्यू है, ए क्यूब, ए क्यूब की वैल्यू three point eight two four है। तो जब यहाँ एज निकालेंगे तो क्यूब रूट ऑफ कितना होगा, थर्टीन पॉइंट एट टू फोर होगा। अब आपको पता इसका क्यूब रूट निकालना है ना, लो बट्टे एक माना, दशमलव हटाए कितने संख्याएं तीन, तो तीन जीरो लगा लिया। अब ये बचा क्या, ये बेसिकली इतना बचा ना ऊपर तेरह आठ सौ चौबीस और बट्टे कितना हो गया, वन थाउजेंड हो गया। अब वन थाउजेंड को टेन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं क्योंकि क्यूब रूट है, लेकिन तेरह आठ सौ चौबीस क्या है, इसके हम फैक्टर करके ज्ञात कर लेते हैं। तो आओ जरा ज्ञात कर लेते हैं, तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस, ठीक है ना। एक सेकंड रुकना, मैं मार्कर चेंज कर लूँ भाई। तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस को चलो अब इसको क्या करते हैं, फैक्टर करते हैं। टू से काटो, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन बचा एटीन, टू नाइन जा एटीन, टू और टू बार में चला जाएगा। फिर टू से काटो, टू से थ्री बार, फोर बार, टू से फाइव बार, टू से सिक्स बार, फिर वन और ये हो जाएगा सेवन, टू हो जाएगा, एट हो जाएगा, फिर टू से एट टाइम हो जाएगा, सिक्स टाइम फोर टाइम्स में चला जाएगा, फिर ये हो जाएगा four times, three times, two times, आगे काटो भैया, टू टाइम्स वन और सिक्स टाइम। अब ये छः चार छत्तीस छक्का दो सौ सोलह होता है भाई। अब इस छः का क्यूब छः से डायरेक्ट काटो तो छत्तीस बार में जाएगा, छः से काटो तो ये छः बार में जाएगा, छः से काटो तो एक बार में जाएगा। अब क्यूब रूट निकालना, तीन तीन के पेयर बनाओ, एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया। देखो एक पेयर ये, एक पेयर ये, एक। अब ऊपर अगर आप सबसे एक एक ले लोगे तो ये हो जाएगा टू इंटू टू इंटू के सिक्स और बटे नीचे ten into ten into ten, यही तो हो जाएगा। और क्यूब रूट लगा है तो क्यूब रूट लगा के बाहर निकाल लो। बाहर निकालोगे तो इन सबको बाहर अगर आप निकाल लोगे तो डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हो, छः दूनी बारह तीन छत्तीस, और बट्टे नीचे दस, यानी उत्तर आएगा तीन दशमलव छः। हाइट कितनी है, गड्ढे की गहराई कितनी है, तीन दशमलव छः ही हो जाएगा। दो दूनी चार, दो दूनी चार, छः दूनी बारह, दूनी चौबीस, मापी चाहते हैं टू पॉइंट फोर होगा, ठीक है ना, चौबीस होगा तो टू पॉइंट फोर हो जाएगा। यहाँ कितना हो जाएगा भाई, टू पॉइंट फोर हो जाएगा, चार चौके सोलह चौके चौंसठ, हाँ ठीक है, टू पॉइंट फोर हो जाएगा, दो, दो दशमलव चार आएगा क्वेश्चन का सही जवाब, ठीक। चलिए अब बहुविकल्पी देखते हैं, बहुविकल्पी क्या कह रहे हैं उसको भी ज़रा समझ लेते हैं, और एक क्वेश्चन अभी सारणी वाला जो हम लोगों ने छोड़ा है उसको भी अभी सॉल्व करेंगे। देखो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है four by seven, four by seven में इसमें देखो प्रायिकता दी गई है आपको, केवल रेशियो में कन्वर्ट करना है और तुरंत आपने कन्वर्ट करके बता दिया होगा, ये ऑप्शन राइट है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है one minus sine square A bracket में one plus tan square A, ये डायरेक्ट आपके सर्वसमिका है, sine square A plus cos square is equal to one. अगर साइन से डिवाइड करते हैं तो क्या हो जाता है, वन माइनस साइन बटे कॉस क्या होता है, tan square, one minus tan square A बराबर क्या होता है, कॉस स्क्वायर ए होता है। अरे होता है कि नहीं होता, और आपसे यहाँ पूछे है क्या होगा इसकी वैल्यू, तो आप आसानी से फार्मूला खोल कर लगा लिए होंगे। तीसरा है तीन मीटर और चार मीटर पाँच मीटर नापों के घनाकारों को गिफ्ट के पैकेट को पूरा पूरा भरने के लिए न्यूनतम कपड़े की आवश्यकता। अच्छा, घनाभाकार है तीन मीटर, चार मीटर और पाँच मीटर, न्यूनतम कपड़े की आवश्यकता आपको बताना, ढका जा सके। देखो जो आपको दिया गया है ना, इस क्वेश्चन को जरा समझना, काफ़ी लोग कंफ्यूज हो गए होंगे कि इसमें हमें एक्चुअल में फाइंड आउट क्या करना है। अगर घनाभ आकार का कोई गिफ्ट है भाई, रियल लाइफ से कन्वर्ट करो, घनाभ के आकार का कोई गिफ्ट है, अगर उसको आप कन्वर्ट करोगे तो उसके पूरी सरफेस को कन्वर्ट करोगे ना, मीन्स टोटल सरफेस एरिया आपको ज्ञात करना था। और घनाभ का टोटल सरफेस एरिया होता क्या है, टू एल बी प्लस में बी एच और प्लस में एच एल, यही तो होता है भाई, two into L B plus B H plus H L. अब आपको लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दिया है, लंबाई कितना दिया गया तीन, तो ये हो जाएगा तीन चौके बारह, फिर चौड़ाई ऊंचाई पाँच दिया कितना हो जाएगा पंद्रह, पाँच दिया पंद्रह हो जाएगा, ओके। फिर चौड़ाई ऊंचाई चार दिया बारह, पाँच चौके बीस, ये हो जाएगा पाँच चौके बीस और फिर हो जाएगा पाँच दिया पंद्रह, बात वही होती, चलो खैर ठीक है। ये हो जाएगा बीस दस तीस दस चालीस सात सैंतालीस, सैंतालीस इंटू दो नाइन्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन का जो भी ऑप्शन है वो सही होगा। कौन सा ऑप्शन? नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है, थ्री ऑप्शन क्या है बिल्कुल करेक्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री का। ये तीन नंबर क्वेश्चन का तीन नंबर ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्या कह रहा है भाई, एक सेकंड रुकना, अगला क्वेश्चन जरा देखिए क्या है, उसको जरा समझने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, क्वेश्चन है क्यू उसका घातांक और करड़ी का, तो इसको आप आसानी से भी लगा सकते थे, इसमें कुछ नहीं था, केवल पावर के रूप में आपको कन्वर्ट करना था। तो फोर नंबर क्वेश्चन का इसमें दिया गया था आपको क्या, स्क्वायर रूट टू की पावर एन बराबर किसके है, सिक्सटी फोर में, तो एन का मान बताना। यहाँ टू होता है, टू आएगा तो एन के नीचे मैंने बता रखा एन बाई टू बराबर चौंसठ को हम दो की पावर में तोड़ेंगे, दो दूनी चार दूनी आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ, दो की पावर छः, तो हो गया दो की पावर छः, दो से दो खत्म, बेस बराबर तो पावरें भी बराबर, N by two is equal to six, six two जा ट्वेल्व, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व हो जाएगी। अगर एन की वैल्यू आप यहाँ बारह रखोगे तो ये आ जाएगा एक बट्टे छः, एक बट्टे छः यहाँ पर निकालोगे तो दो की पावर छः का मतलब चौंसठ, ठीक है ना। अगर आप दो का छः से गुणा कराओगे तो सिक्सटी फोर आएगा और इधर L H S R H S के बराबर, तो आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन कहा है, एक सम चतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई आठ सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर, इसका परिमाप ज्ञात कीजिए। ये फाइव नंबर क्वेश्चन था। एक सम चतुर्भुज है, सम चतुर्भुज, इसके विकर्णों की लंबाई दे रखा। सम चतुर्भुज के जो डायगोनल होते हैं एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पर, यहाँ 90 डिग्री का कोण बनेगा, ये और ये। अब कह रहा है ये, ये दो विकर्ण हैं आठ और छः हैं, आठ है मीन्स ये आठ अगर पूरा है तो ये हो जाएगा चार और ये भी हो जाएगा चार, दूसरा ये छः है तो ये तीन और ये तीन। अब ये 90 डिग्री का एंगल बन रहा ना, तो आप देखो चाहे यहाँ से निकाल लो, चाहे यहाँ से, चाहे यहाँ से, साइड निकल जाएगी। ये 90 अंश का कोण है, 90 अंश के ठीक सामने की भुजा हाइपोटेनस होती है। लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर बराबर क्या होता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर। तीन त्रिक का नौ, चार चौक सोलह, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस का रूट निकालोगे पाँच, यानी जो साइड आ गई कितनी आ गई, तो साइड आ गई फाइव। अब साइड फाइव आ गई तो पेरीमीटर क्या होता है, चारों भुजाओं का योग, यानी चारों पाँच पाँच होंगी, तो पाँच दस पंद्रह बीस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ट्वेंटी सेंटीमीटर क्वेश्चन का क्या होगा, सही जवाब होगा। बीस सेंटीमीटर इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन सही, थ्री ऑप्शन बिल्कुल राइट है। ऑप्शन नंबर थ्री क्या है, बिल्कुल राइट है, ठीक बात ना। ऑप्शन नंबर थ्री क्या है, बिल्कुल राइट है। इससे पहले वाले में ट्वेल्व में फोर ऑप्शन राइट था। अगला जो हमने सारणी वाला क्वेश्चन छोड़ा है थोड़ा सा उसको भी कर लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन है। तब तक आप कमेंट करके बताएंगे कि 18 में से आपने कितने सही किए हैं। झूठ बिल्कुल नहीं बोलना है, ईमानदारी से बताना है, ठीक है ना भाई, कितने आपके सही हुए और उसी हिसाब से काउंट कर लेना कितने नंबर हुए, फिर आगे आपको फ्यूचर के लिए पढ़ाई स्टार्ट कर देनी। देखो यहाँ पर आपको बारंबारता दी गई थी और क्या दिया गया था, पद का नाम दिया गया था। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ सबसे पहले ऐसे मैंने लिखा पद, ये आपको पद दिए गए थे, ओके। देन आपको क्या दिया गया था, बारंबारता दिया गया था, ठीक है, बारंबारता, बारंबारता हो गया।
अब हमें निकालना क्या पड़ता है, संचयी बारंबारता। संचयी बारंबारता निकालेंगे तो पहले पद लिखते हैं चार छः आठ दस, चार छः आठ और दस हो गया, चार छः आठ दस, बारह चौदह सोलह सत्रह, बारह है, चौदह है, सोलह है और सत्रह है। ये हो गया हमारा। इसके सामने लिखेंगे बारंबारता, तो बारंबारता कितनी है जरा देख लेंगे, दो सात नौ ग्यारह, दो सात नौ और ग्यारह। उसके बाद क्या है, अट्ठारह पाँच चार, अट्ठारह है, दो दो सात नौ ग्यारह हो गया, दो, अच्छा एक है ऊपर, रुकिए रुकिए भाई, एक है, वन हो गया, टू हो गया, सेवन हो गया, नाइन हो गया, उसके बाद है इलेवन एट्टीन ये हो गया, और फिर कितना है फाइव और फोर, फाइव और फोर। अब यहाँ से हमें बारंबारता निकालनी है। कैसे निकालेंगे बारंबारता, तो उसके लिए हमें संचयी बारंबारता निकालनी पड़ेगी। संचयी बारंबारता कैसे निकालते हैं, पहला पद ऐसे लिखो वन, अगला जोड़ो थ्री, अगला जोड़ो तो थ्री और सेवन कितना हो जाएगा टेन, अगला जोड़ो नाइनटीन, अगला जोड़ो तो कितना हो जाएगा थर्टीन, अगला जोड़ो तीस दस चालीस साठ अड़तालीस, अड़तालीस और पाँच आठ, अड़तालीस दो पचास, पचास में तीन जोड़ोगे तो तिरपन, तिरपन में चार जोड़ोगे सत्तावन। अब यहाँ से आप देखो जो n है ना, ये n की वैल्यू यहाँ से आएगी। N कितना है, तो n को अगर आप काउंट करोगे तो 57 ही आएगी, आप कर भी सकते हो। इसमें जो लास्ट आता है वही इसका सम आता है, आप कर लीजिए। पाँच चार नौ, नौ आठ कितना हो गया सत्रह, एक अट्ठारह, अट्ठारह आठ छब्बीस, छब्बीस एक सत्ताईस, सात सत्ताईस सात चौंतीस, पैंतीस छत्तीस एक सैंतीस के साथ कैरी आ गया तीन, और उसके बाद एक हो गया, फिर दो हो गया, तीन दो पाँच, संतावन। अब ये बताओ संतावन क्या आया, एक ऑड नंबर है, एक विषम संख्या है। जब विषम संख्या होती है तो माध्यिका इज इक्वल टू क्या होता है, N plus one by two पद। एन कितना है संतावन, संतावन प्लस का वन बाई टू करोगे तो ये हो जाएगा अंठावन बाई टू करोगे तो दो दूनी चार, दो नवा अट्ठारह। उनतीसवां पद कौन सा है जिसकी संचयी बारंबारता आएगी उनतीस में, वही उनतीसवां पद होगा। तो देखो कहाँ आ रही, क्या इसमें उनतीस आ जाएगा, बिल्कुल सही बात। और इसके सामने क्या हो जाएगा बारह, आंसर क्या हो जाएगा ट्वेल्व। ट्वेल्व इस क्वेश्चन का क्या होगा, सही जवाब होगा बारह इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। तो टोटल मैंने आपको मेरे भाई अट्ठारह क्वेश्चन सॉल्व करा दिए हैं। देखो मैंने जो आपको प्रायिकता वाला क्वेश्चन बताया उसमें थोड़ा सा डाउट है क्योंकि शीर्ष लिखा है। देखो शीर्ष का मतलब भाई हेड भी हो सकता है, टेल भी हो सकता है। अब प्रॉपर लैंग्वेज ही हो इस चैप्टर की तो हमें नहीं पता, बट शीर्ष के साथ साथ चित या पट लिखा होना मैंडेटरी था, क्योंकि जब सिक्कों की बात किया गया तो सिक्कों में या तो चित आएगा या तो पट आएगा, या तो दोनों सिक्कों में चित आएगा या फिर दोनों सिक्कों में पट आएगा। नहीं तो ऐसा थोड़ी नहीं कि सिक्का शोले मूवी की तरह खड़ा हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दिस इज मैथ, ठीक है ना। तो 18 में कितने आपके सही हुए हैं कमेंट करके आपको बताना है, और कितना हेल्प मिला है हमारी क्लासों से वो भी आपको बताना है, क्योंकि आपके रिस्पॉन्स से ही हमें पता चलता है कि हमारे द्वारा पढ़ाया हुआ विद्यार्थियों को कितना समझ में आता है।
तो बाकी मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्लास में, आप सभी लोग रखेंगे अपना ख्याल। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।